नमस्कार, Digi study में आपका स्वागत है। यहाँ हम कक्षा आठ गणित सब्जेक्ट में जो गुजरात सरकार द्वारा दिए गए सामयिक मूल्यांकन कसौटी है उसका सितंबर 2021 का पेपर हम देखेंगे। तो यहाँ पर हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं, तो किस प्रकार से इसका सॉल्यूशन आते हैं वो देखेंगे हम। तो देखिए हमारा पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब देखिए क्या दिया है हमें कि पॉइंट नौ दिया है और पॉइंट नौ का गुणा हमें जीरो के साथ करना है। अब याद रखिए मित्रों कि दुनिया की कोई भी संख्या हो उसका हम जीरो से गुणाकार करते हैं तो उस समय हमेशा उसका जवाब आता है जीरो। उसी प्रकार से हमने एक और अंक दिया है कि पाँच बटे आठ उसका हम किसी संख्या के साथ गुणाकार कर रहे हैं जिसकी वजह से उसका जवाब आ जा रहा है एक। अब याद रखिएगा कि जब भी व्यस्त संख्या होती है उसका गुणाकार करते हैं तभी इसका जवाब एक आता है, उसके सिवाय कभी भी इसका जवाब एक आ सकता नहीं है। तो इसका हम गुणाकार किससे करेंगे, आठ बटे पाँच से। तो देखिए आठ बटे पाँच से गुणाकार करेंगे तो जिससे क्या हो जाएगा, आठ आठ कैंसिल हो जाएगा और पाँच और पाँच भी कैंसिल हो जाएगा। उसी प्रकार से उसी प्रकार से हमारा अगला सवाल कुछ इस प्रकार से है कि जो दो है वो किसी के साथ तो जोड़ कर रहा है तो जोड़ करने पे उसका जवाब आ जा रहा है जीरो। तो दो का किसके साथ जोड़ करेंगे तो उसका जवाब जीरो हो जाएगा। तो याद रखिएगा कि दो का विरोधी संख्या के साथ ही जोड़ किया जाता है तब वो संख्या जीरो हो जाती है। तो देखिए जो दो है, अब दो का विरोधी संख्या क्या होता है, माइनस दो होता है, तो माइनस दो के साथ करेगा तो हो जाएगा जीरो। देखिए कैसे होगा, देखिए प्लस माइनस होता है माइनस, तो दो में से दो घटाओगे तो इसका जवाब आ जाएगा जीरो। उसी प्रकार से तीन के व्यस्त का व्यस्त क्या होता है, तो देखिए तीन का व्यस्त क्या होता है तो ये वो सबसे पहले देखते हैं, उसके बाद उसका व्यस्त करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं तीन का व्यस्त। तो देखिए तीन का व्यस्त क्या होता है, तो तीन का व्यस्त होता है एक बटे तीन। और उसी प्रकार से उसका व्यस्त का व्यस्त क्या होगा, तो देखिए तीन का व्यस्त होता है एक बटे तीन। उसी प्रकार से इसका व्यस्त क्या होगा, तीन होगा, तो उसी प्रकार से इसका जवाब आ जाएगा तीन। उसी प्रकार से संख्या और उसका व्यस्त समान हो तो कैसी होगी, तो कौन सी संख्या ऐसी है जिसका व्यस्त समान होता है, तो देखिए याद रखिएगा कि जो एक है उसका व्यस्त समान होता है। देखिए एक के बटे में एक ही होता है और इसका हम व्यस्त करें तब भी क्या होगा, एक के बटे में एक ही होगा, मतलब कि एक ही ऐसी संख्या है जिसका व्यस्त हमेशा समान रहता है। उसी प्रकार से हमारा जो प्रश्न नंबर दो है इसका सॉल्यूशन हम इसी वीडियो में आगे देखेंगे। आप ये प्रश्न पहले एक बार वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। देखिए उसी प्रकार से हमें प्रश्न नंबर तीन दिया है। ये सारे के सारे प्रश्नों का सॉल्यूशन हम आगे इसी वीडियो में देखेंगे। आप ये प्रश्नों को एक बार वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। उसी प्रकार से चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रश्न नंबर दो की। तो देखिए प्रश्न नंबर दो कैसा है, तो देखिए प्रश्न नंबर दो हमें कुछ इस प्रकार से दिया है कि दो एक्स की माइनस तीन बराबर पाँच, इसका हम लोगों को क्या करना है कि समीकरण को हल करना है। तो देखिए समीकरण को हल हम किस प्रकार से करेंगे, तो देखिए दो एक्स माइनस तीन, देखिए माइनस है यहाँ पर तीन, वो बराबर के दूसरे तरफ जाएगा तो हो जाएगा प्लस, तो दो एक्स बराबर हो जाएगा पाँच प्लस तीन। उसी प्रकार से अब हम क्या करेंगे, देखिए अब पाँच प्लस तीन कितना होता है वो देखते हैं, तो पाँच प्लस तीन होता है आठ, अब दो एक्स बराबर हो गया आठ। अब देखिए यहाँ पर जो दो एक्स है वो दो के साथ गुणाकार कर रहा है, अब दो दूसरी तरफ जाएगा तो भागाकार करेगा, तो वो आठ को दो से भाग करेंगे। तो चलिए आठ को दो से हम जब भाग करते हैं तो एक्स की कीमत हमें मिल जाती है चार। उसी प्रकार से जो दूसरा समीकरण है वो इस प्रकार से है कि एक बटे दो माइनस आठ बटे एक्स, इसको हमें इसका हम समीकरण दिया है पाँच माइनस पंद्रह बटे दो, तो इसका हम सॉल्यूशन करते हैं। देखिए सॉल्यूशन किस प्रकार से करेंगे, तो हम क्या करते हैं कि ये जो आठ है उसको बराबर के दूसरे तरफ ले जाते हैं और ये पंद्रह बटे दो है उसको बराबर के इस तरफ लाते हैं। तो देखिए यहाँ आठ माइनस है और बराबर के दूसरे तरफ जाएगा तो हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा आठ एक्स। और यहाँ पे देखिए पंद्रह बटे दो माइनस पंद्रह बटे दो है तो वो बराबर के इस तरफ आ जाएगा तो वो भी प्लस हो जाएगा, तो एक बटे दो प्लस पंद्रह बटे दो हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर बटे बटे में दो दो है, मतलब हर समान है। अब हर समान है तो हम क्या कर सकते हैं, अंशों का योग कर सकते हैं। तो पंद्रह में एक जोड़ते हैं तो पंद्रह में एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा सोलह। अब आता है सोलह बटे दो। अब देखो सोलह बटे दो तो इसका हम जब भाग करते हैं दो से तो आता है आठ, मतलब कि देखिए आठ एक्स बराबर हमें मिल जाता है आठ। अब देखिए अब क्या होता है कि यहाँ पर आठ तो आठ एक्स यहाँ पर गुणाकार में एक्स के साथ तो बराबर के दूसरे तरफ जाएगा तो कैसा हो जाएगा, भागाकार में हो जाएगा। तो आठ भागे आठ करोगे आप तो इसका जवाब आ जाएगा एक। उसी प्रकार से जो प्रश्न नंबर तीन है वो किस इस प्रकार से है कि समांतर बाहु चतुष्कोण के एक कोण का माप सत्तर डिग्री दिया गया है तथा दूसरे कोण का माप हमें ज्ञात करना है। तो याद रखिएगा कि जो समांतर बाहु चतुर्भुज होते हैं उसके पास पास के कोण होते हैं पूरक, मतलब कि पूरक का मतलब होता है दोनों कोण का योग होता है एक सौ अस्सी। तो एक कोण का दे दिया है माप हमें सत्तर है, दूसरे कोण का माप हमें मालूम नहीं है और दोनों का योग हमें पता है एक सौ अस्सी होता है। तो हम मान लेते हैं कि जो दूसरा कोण है उसका माप एक्स है। अब देखिए यहाँ पर सत्तर प्लस है, वो बराबर के दूसरी तरफ जाएगा तो हो जाएगा माइनस, तो दूसरे कोण का माप हमें मिल जाएगा उसकी सहायता से। तो देखिए वो सत्तर दूसरी तरफ जा रहा है तो हो जाएगा माइनस, तो एक सौ अस्सी में से आप सत्तर माइनस करोगे तो इसका जवाब आएगा एक सौ दस, मतलब कि दूसरे कोण का माप आएगा एक सौ दस। उसी प्रकार से जो हमारा अगला सवाल है वो देखते हैं हम। तो देखिए इसी में हमारा अगला सवाल कुछ इस प्रकार से दिया है कि आयत के प्रत्येक कोण का माप कितना होता है। तो याद रखिएगा कि मित्रों जो भी आयत होता है, आयत के प्रत्येक कोण समकोण होता है और वो हमेशा नब्बे डिग्री का कोण बनाता है, मतलब कि आयत के प्रत्येक कोण का माप नब्बे डिग्री होता है जिसे आप समकोण कहते हैं। उसी प्रकार से हमारा कुछ अगला सवाल है इस प्रकार से कि एक नियमित बहुभुज की कितनी भुजाएं हो कि उसके बहिष्कोण का माप एक बीस डिग्री बीस डिग्री है तो उसके कितनी भुजाएं हो सकती है वो हमें ज्ञात करना है। तो देखिए अब याद रखिएगा कि जो बहिष्कोण होता है उसके सभी कोणों का माप होता है तीन सौ साठ। अब उसने क्या बोला है कि एक भुजा के बीच कोण बन रहा है बीस डिग्री का, तो ऐसे कितने भुजाएं बन सकते हैं। तो देखिए एक भुजा के बीच में बन रहा है कोण बीस का, अब कितने कोण है हमारे पास तीन सौ साठ डिग्री के कोण है, तो कितने भुजाएं बन पाएगी वो देखना है। तो देखिए क्रॉस में होता है गुणाकार और ऊपर नीचे होता है भागाकार, मतलब तीन सौ साठ का हम बीस से भाग करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जीरो जीरो हो जाता है कैंसिल और अट्ठारह दूनी होता है छत्तीस, मतलब कि इसका जवाब आएगा अट्ठारह, मतलब कि एक से अट्ठारह भुजाओं की हमें ज़रूरत पड़ेगी। उसी प्रकार से हमारा प्रश्न नंबर चार दिया गया है। देखिए प्रश्न नंबर चार में हमें क्या करना है कि समीकरणों का सॉल्यूशन करना है। तो समीकरणों का सॉल्यूशन किस प्रकार से करेंगे तो वो देखते हैं हम। तो देखिए हम लोगों को एक समीकरण ऐसा दिया है कि दो एक्स माइनस पाँच बराबर पाँच माइनस तीन एक्स हमें दे दिया गया है।
इसका हमें सॉल्यूशन करना है। तो देखिए हम सॉल्यूशन किस प्रकार से करते हैं। तो देखिए यहाँ पर तीन जो है वो माइनस में, वो बराबर के दूसरे तरफ जाएगा तो हो जाएगा प्लस, मतलब कि दो एक्स प्लस तीन एक्स इस तरह हो जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए यहाँ पर पाँच जो है वो माइनस में ये इस तरफ आएगा तो हो जाएगा प्लस, मतलब कि पाँच प्लस पाँच हो जाएगा। अब देखिए दो में हम तीन जोड़ते हैं तो कितना हो जाता है, पाँच हो जाता है। तो दो में तीन जोड़ने पर हो जाता है पाँच, और ये पाँच में पाँच जोड़ोगे तो हो जाएगा दस। अब देखिए पाँच यहाँ पर भागाकार गुणाकार कर रहा है, वो बराबर के दूसरे तरफ जाएगा तो वो करेगा भागाकार, मतलब कि दस भागे पाँच, तो इसका जवाब आ जाएगा दो। उसी प्रकार से हमारा कुछ दूसरा समीकरण दिया गया है। देखिए हमारा दूसरा समीकरण कुछ इस प्रकार से दिया गया है कि आठ एक्स माइनस चार बराबर हम लोगों को दे दिया गया है तीन इंटू दो एक्स माइनस पाँच प्लस सात। अब देखिए इसका सॉल्यूशन किस प्रकार से करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो दो सात है वो प्लस है और बराबर के दूसरी तरफ जाएगा तो हो जाएगा माइनस। तो देखिए कैसा हो जाएगा, आठ एक्स प्लस चार माइनस सात। उसी प्रकार से यहाँ पर ये गुणाकार में है तीन इंटू दो एक्स माइनस पाँच। अब हम क्या करेंगे, देखिए चार में से सात घटाते हैं तो देखिए चार में से सात घटाओगे तो बचेगा तीन, पर देखिए बड़ी संख्या सात है और उसके पास माइनस निशानी है इसलिए माइनस तीन आएगा। तो आठ एक्स माइनस तीन बराबर हमें मिलेगा तीन इंटू दो एक्स प्लस दो एक्स माइनस पाँच। देखिए अब आठ एक्स माइनस तीन तो हमें दे दिया गया। अब देखिए यहाँ पर गुणाकार देखिए दो तिया होता है छः तो आ जाएगा छः एक्स। उसी प्रकार से यहाँ पे देखिए प्लस माइनस होता है माइनस। अब तीन और पाँच का गुणाकार करते हैं तो तीन पचे क्या होता है, तो देखिए याद रखिएगा कि जो तीन पाँच होता है वो क्या होता है, तो तीन और पाँच का जब हम गुणाकार करते हैं तो कुछ हमें बोलता है तीन पचे पंद्रह। अब प्लस माइनस होता है माइनस तो आ जाएगा माइनस पंद्रह। तो उसी प्रकार से हम इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिए क्या हमारा सॉल्यूशन आता है, तो देखिए यहाँ पर देखिए जो सबसे पहले जो एक्स एक्स है, एक्स एक्स को इस एक तरफ कर लेते हैं और जो अलग अलग पद है अंक वाले उसको हम अलग अलग कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर छः है प्लस में, वो बराबर के इस तरफ आ जाएगा तो हो जाएगा माइनस, मतलब आठ एक्स माइनस छः एक्स हो जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पर माइनस पंद्रह है। अब देखिए यहाँ पर तीन माइनस है, वो बराबर के दूसरी तरफ आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, मतलब कि प्लस तीन हो जाएगा। अब देखिए प्लस माइनस होता है माइनस, मतलब पंद्रह में से तीन निकालोगे तो बचेगा माइनस बारह। उसी प्रकार से आठ में से छः निकालोगे तो हो जाएगा दो। अब देखिए दो यहाँ पर एक्स के साथ गुणाकार कर रहा है, वो बराबर के दूसरे तरफ जाएगा तो क्या करेगा, भागाकार करेगा, तो एक्स बराबर हमें मिलेगा बारह बटे दो। अब इसका हम जवाब करेंगे तो हमें जवाब मिल जाएगा छः। उसी प्रकार से हम लोगों का कुछ अंतिम प्रश्न दिया गया है जिसमें हम लोगों को आकृति बना दी है, एक चतुर्भुज की रचना कर ली है। तो सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है कि एक चतुर्भुज की रचना कीजिए जिसमें हमारा PQ का माप दे दिया गया है। देखिए PQ का माप हमें दे दिया गया है 4.5, उसी प्रकार से QR का माप हमें दे दिया गया है 5.5 सेंटीमीटर। उसी प्रकार से जो आर एस है, आर एस का माप हमें दे दिया गया है चार सेंटीमीटर और उसी प्रकार से एस क्यू का माप हमें दे दिया है छः सेंटीमीटर और पी आर का माप हमें दे दिया गया है जो है सात सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले हम इसका सॉल्यूशन करते हैं। देखिए हम इसका सॉल्यूशन किस प्रकार से करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो पी क्यू है वो चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का हम पी क्यू बना लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे कि जो हम हम लोग का क्यू आर है उसकी रचना करेंगे। क्यू आर की रचना किस प्रकार से करेंगे, तो देखिए हम क्या करेंगे कि एक परिकर लेंगे और हम लोग क्यू को केंद्र मानकर पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का एक चाप बनाएँगे। अब चाप लगाने के बाद क्या करेंगे कि उसी तरह हम लोग जो दूसरा चाप है, मतलब कि जो हम लोग ने पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का चाप लगाया, उसी की तरह अब हम लोग क्या करेंगे कि पी आर की रचना करेंगे। देखिए अब पी आर की रचना किस प्रकार से करेंगे, तो देखिए जो ये जो पी है उसको हम केंद्र मानेंगे और देखिए पी आर का माप हमें सात दिया तो पी को हम केंद्र मानकर सात सेंटीमीटर का चाप यहाँ पे मारेंगे और जहाँ चाप एक दूसरे को काटे वहाँ पर हम लोग आर नाम दे देंगे। तो इस प्रकार से हमारा क्यू आर की रचना हो जाएगी। उसी प्रकार से अब हम क्या किसकी रचना करेंगे, एस आर की रचना करेंगे। अब एस आर की रचना किस प्रकार से करेंगे, तो देखिए उसी प्रकार से हम करेंगे जैसे कि यहाँ पर किए थे। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो हम लोगों को कीमतें दी गई है उसका हम लोग उपयोग करेंगे। तो सबसे पहले देखिए क्या करते हैं हम लोग कि जो हमें यहाँ पर जो क्यू आर का माप है सबसे पहले वो देख लेते हैं। तो देखिए क्यू आर का माप हमें मिल गया पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। अब हम क्या करेंगे कि जो आर एस है और आर एस हम लोगों को बनाने का है चार सेंटीमीटर का, तो जो हमारा यहाँ पर इसको केंद्र लेंगे और यहाँ पर एक चाप लगा देंगे, तो यहाँ से जो हम लोगों का आर एस है वो भी मिल जाएगा और इस तरह हमारा ये चतुर्भुज की रचना हो जाएगी। उसी प्रकार से हमारा कुछ दूसरा चतुर्भुज भी इसी प्रकार से दिया गया है। तो देखिए दूसरा चतुर्भुज में ये दिया है कि हम लोगों को काइट नाम का एक चतुर्भुज बनाना है, के I T नाम का। अब इस चतुर्भुज को किस प्रकार से बनाना है, तो देखिए यहाँ पर हम लोगों को दिया है कि जहाँ पर के आई बराबर छः सेंटीमीटर होना चाहिए। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि यहाँ से एक के आई की रचना करेंगे जो कितने सेंटीमीटर का हो, छः सेंटीमीटर का। और उसी प्रकार से हम लोगों को एक I T की भी रचना करनी है और I T कितना होना चाहिए, चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का, मतलब कि आई को केंद्र लेकर चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की एक बड़ी सी चाप हम यहाँ पर मारेंगे। उसके बाद क्या करेंगे कि हमें के से साठ के कोण की रचना करनी है। देखिए अब यहाँ पर के कहाँ पर है वो सबसे पहले देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि एक चाप मारेंगे और यहाँ से दूसरा चाप मारेंगे, तो यहाँ से एक साठ के कोण की एक रचना करेंगे। उसके पश्चात क्या करेंगे कि देखिए अब हमें आई से एक सौ पाँच की रचना करनी है। अब जो जो आई है यहाँ से एक सौ पाँच के कोण की रचना करेंगे। एक सौ पाँच की रचना कैसे करेंगे, तो एक चाप मारेंगे हम यहाँ से, उसके पश्चात यहाँ पे साठ का कोण बनेगा। अब यही को केंद्र मारकर दूसरा चाप मारोगे तो एक सौ बीस का कोण बनेगा। अब दोनों का आप समद्विभाजित करोगे तो नब्बे का कोण बनेगा और नब्बे और एक सौ नब्बे और एक सौ बीस का समद्विभाजक निकालोगे तो आपको एक सौ पाँच का कोण मिल जाएगा। और एक सौ पाँच में से गुजरने वाली हमें एक किरण की यहाँ से रचना करनी है। अब हम क्या करेंगे कि जहाँ जैसे हम लोग ने आई पे एक सौ पाँच की कोण की रचना की, उसी प्रकार से हम टी को भी एक सौ पाँच की रचना करेंगे। देखिए यहाँ पर भी इसी प्रकार से एक सौ पाँच के कोण की रचना करेंगे और यहाँ से एक सौ पाँच में से कोण गुजारेंगे जो रेखाखंड के को कहीं किसी बिंदु पे काटेगा और जहाँ पे एक दूसरे को ये काटेगा, उसे हम लोग ई बिंदु नाम दे देंगे। इस प्रकार से हमारे दोनों चतुर्भुज की रचना हो जाएगी। This is the end of this lecture. Thanks for watching this and God bless you all.